Reserve Bank of India ने Prepaid Payment Instruments यानी Wallet Payments में अधूरी KYC से इस्तिमाल हो रहे हैं अकाउंट के लिमिट 20,000 रुपे से घटा कर 10,000 रुपे कर दी है इसे Digital Payments में कमी तो आएगी ही साथ ही देश के लोग जो PPI Apps का इस्तिमाल अपने रिष्टेदारों को पैसे भेजने के लिए करते हैं उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है नोटबंदी की बात कई Wallets चलन में आये थे जैसे Paytm, Mobiquic, PayU, PhonePay वगर Reserve Bank of India ने दिवाली के इस मौके पर लोगों को एक तौफा दिया है 8 नमबर 2016 को देश में नोट बंदी हुई जिसमें 500 और हजार की नोटों का चलन बंद हो गया सरकार ने Digital Payments का इस्तमाल बढ़ाने के लिए 22 नमबर 2016 को Prepaid Payments Instruments यानी PPI Wallets में अधूरी KYC वाले Accounts की महिने की खर्च सीमा 10,000 रुपए से बढ़ा कर 20,000 कर दी थी पर करीब 10 महिने बाद Reserve Bank ने फिर से इसमें कमी कर दी है और ये घटा कर 10,000 रुपए प्रती महिना कर दी है और साथ ही एक वित्ते वर्ष में एक PPI Wallet से एक लाग रुपए से ज्यादा पैसे का लेंदेन नहीं कर सकते अगर हम PPI के हुई कुल राशी को देखें तो अगस्त की महिने में सिफ 2720 करो रुपए का लेंदेन हुआ था जो सितंबर में बढ़कर 2760 करो रुपए पहुँच गया यानि सिर्फ डेड़ फीजदी का इजाफा देश में चालू हुई Digital Transaction की यह मुहीम नाकामियाब साबित होती दिख रही है साथी दिवाली के मौके पर जब लोगों को जरूरत है अपने घरों में पैसे भेजने की तभी इसे कम कर दिया गया है जिससे लोगों को असुविधा होगी उजेर अले जाफरी की रिपोर्ट गो निउस